हेलो फ्रेंस आज मैं आपके लिए लेके आए हूं गर्म गर्म आलो का प्राठे बहुत ज़ी तरीका से मैं आपको बताऊंगी आपसे जरूर से बनाईए काफी पसंद आपकाने बाली है अगर इसे पसंद आया तो एक लाइक जुरू कर दीजिएगा चलिए शुरू करते हैं के लिए हैं राएं हैं को चीलो में दो शित्ति लगाएंगे बस अलो मश्य अった मुझा जब चूँग व्राठे लिया है तो मैंहा पर लिए है नहीं पे लिया हूंनो है ने यहां पर प्राठा क्रिस्पी बनाने के लिए मैं आप डाल रहे हैं घी तीन बड़े चमच आप यहां पर चाहे तो तेल भी डाल सकते हैं लेकिन घी डालने से प्राठे क्रिस्पी बनते हैं और तेल डालने से सब्ट बनते हैं आपो जो भी पसंद है डाल लिजेगा तो हम कर लिया है तो इसे हम ठाक कर रख देंगे 10-15 मेट के लिए तब तक आलू अच्छी तरह से पक चुकी उसको हम मेश लेते हैं तो फ्रेंज यहां पर मैंने यहां पर पहले आलू छिलाते हैं इसलिए क्यों कि हमें गर्म गरम मेशना है अगर छिलने में देरी होगी तो क्या हो देखा होंगे ठाशिप चीपी आलो के मसाले बनाएंगे तो बिल्कुल अच्छी नहिए लेकर एहाइगा तो क्या होंगे और बहुत जादा दानेदार हाइब होंगे वह जाने के बाद में अधर इसागवा एक इंच, उतकी बाद में यहाँ APP डालूवी ग्रीञ चेली 4 accessible तो fry लास्ट नहीं डाल रहे हूं अगर आप बचाया तो डाल सकते हैं न तु आपड़ कर लेजिया के सुखके बिर यहाँ शोड़ारी कि स्वाइब मित्य करते हैं ने लिकिन डालने से टेश्टी काफी लगती है पराठी खाने में तो सभी मसाली ने के बात मैंप डाल रहे हुं मैसावा आलू और सभी को ब्रहाँ से मिक्स करेंगे तो फ्रेंस यहां पर अप धनिया प्तर भी डाल सकते हैं भराप्रा सब्सक्ति कर लिया इसे भी सूरोने के लिए लाओ होने चुलिये हम पर्लुख नहीं कट और की मसाले दाले दो से दिन चमच आप यहां पर अपना मन पसंद हिसाब से भर सकते हैं दो चमच हर चमच और हम यहां पर धीरे-दीरे करते हुए इस तरह से हम बद कर लेगे देखिए बिल्कुल अची तरह से मैंने पेक कर दिया है थोड़ा साम सुखा अटा लगाएंगे और हम साइड में इसका बाद हम सभी को इसी तरह से आलो का मसालय भर कर रेड़ी कर लेंगे तो मैंने इस हम बद धर से बना कर रेडी कर लेंगे ऊज़ारा दो कईब गहर में प्राठे मोटे पसंद किया जाते हैं मैं नहीं मूटा ही रखा है और तवा को मैंने पहले गरम करका था दाल दिय को एक तरफ बख चुकी इसे भी हम पलट देंगे तरफ हमें यहाँ पर कम पकाना है दुसरी तरफ जादा दीके दुसरी तरफ भी पक चुकी है उसके बाद में आप डाल रही हूं घी ताप यहाँ फ्रेंस घी ओएल बटर जो भी आप पसंद करते हैं आप यहाँ पर यूज तो देखिए एक पराठा मैंने हाँ पर ब्लुकु बना करेड़ी कर लिया है तो दीखे बहुत ज्यादा अची तरह से मैंने हाँ पकाया है बिलुकु बिकली मैं बहुत्ते बाचे ब्रेघी करें गें आलो के पराठे बच्चों को इतने पसंद होते हैं वो तो नहीं चटनी मांगते हैं नहीं सब्जी बस ऐसे ही खा लेते हैं आपके घर में जो भी पसंद करते हैं आप बना सकते हैं चटनी हो या सब्जी हो किसी के सब्जी साथ इंजय कर सकते हैं देखिए मैंने सभी को बना क रेड़ी कर लिया है इतना सौप्ट बना है देखिया असानी से भी टूट जाती है तो कैसी लिगरें से पर हमें कमेंटों जरूर बताईएगा थेंक्यू बाय बाय